हलो एवरीवान वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल कीप इट सिंपल आज के वीडियो में हम बात करेंगे लक्स इंडस्ट्रीज की क्योंकि सेबी यानि की सिक्यूरिटीज एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया ने इनमें 14 लोगों को जिसमें की एक लक्स इंडस्ट्रीज के एक्जेकेटिव डिरेक्टर भी हैं उनके उपर इंसाइडर ट्रेडिंग की वज़े से बैन लगा दिया है तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिसकस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या आपको करेंट प्राइस पे लक्स इंडस्ट्रीज का शेयर ले जाता था ये भारत की एक फेमस इनर्वेर कंपनी है और इनका जो हैड्कोर्टर है वो कॉलकटा वेस्ट बेंगॉल में है और अगर इनके प्रड़क्ट्स की बात की जाए तो ये मैन वुमेन और चिल्डरन के लिए हौजरी प्रड़क्ट्स ओफर करते हैं और ये भारत की इनर्वेर कंपनी है और अगर कुछ नंबर्स की बात की जाए तो ये भारत में इनर्वेर के मामले में वॉल्यूम टम्स में नंबर वन है छे महीने का जो इनका रेवेन्यू था एपरिल से सेप्टेंबर के बीच में कंबाइन रेवेन्यू इनका 1045 करोड का था और 15% के आ वो 80% है इसके अलावा इनके 30 करोड़ गार्मिंट पीसेज मैनुफेक्चर करते हैं दो लाग से ज्यादा इनका रेटेवर्क है चालिस से ज्यादा कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं 2400 से ज्यादा इनके एंप्लॉईज है 5000 से ज्यादा इनके बास यूनीक आइटम्स ह और अगर color और size को अलग से count किया जाए तो 13,000 इनकी unique items है और 100 से ज्यादा यह products जैसे कि inner wear, athleisure और different wear categories में offer करते हैं और अगर product brand के बारे में आपने definitely सुना होगा जैसे premium में इनका one eight जिसको की विराट कोली sponsor करते हैं इसके अलावा इनके कुछ और premium brands हैं इसके अलावा semi premium brands मे इनके lux, cozy, lyra वगेरा आते हैं, economy brand में lux, karishma, venus और कुछ अन्य brands आते हैं और अगर इनके sponsors की बात की जाए तो इनके बहुत ही famous sponsors हैं जैसे कि हमिताब बच्चन जी, विराट कोली, वरुन, धवन, कारते कारियन, तापसी पन्नू इनके brand ambassadors हैं और अगर बात की जाए latest development की तो कल यानि की 24 जन्वरी को जो हमारा capital market regulator है SEBI यानि की securities exchange board of India उन्होंने 14 entities को ban किया है जो की lux industries के share में insider trading करते हुए पाए गए थे और SEBI ने order दिया है कि जो insider trading की वज़े से इनको 2.94.000.000 के undue gains हुए हैं उसको भी impound कर लिया जाए यानि कि उसकी legal custody ले ली जाए और जो 14 entities या 14 लोग ban किये गए हैं उसमें से एक नाम है उदित टोडी जिसकी की photo आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो lux industries के managing director हैं उनके बेटे हैं और ये खुद भी company में executive director की position को hold करते हैं तो ये कहानी शुरू कहां से हुई तो कहानी शुरू हुई थी जबकि surveillance alert system है जो SEBI का उन्होंने कुछ suspicious trading pattern को detect किया था लक्स industries के share में ये बात है 25 में 2021 की जिस दिन की इनके fourth quarter के यानि कि जो March 31 2021 को quarter end हुआ था उसके result जब में 25 2021 को declare किये गए थे और उसमें पता लगा था कि जो company का profit है वो काफी ज़्यादा बड़ा है quarter on quarter basis पे और even year on year basis पे तो उसके बाद देखा गया था कि जो इनका share है लक्स industries का share 40.75% बड़ा था सिरफ तीन trading days के अंडर और जब सेबी ने इसका analysis किया तो उन्होंने पाया कि एक group है जो कि connected और related entities का है उन्होंने इस result के आने से पहले कुछ long position यानि कि share को buy किया था और जब ये 40.75% बढ़ गया within 3 days तो उन्होंने जो अपनी position है वो square off करे थी मोटा profit कमाया था और अब अगर बात की जाए कि भाई इसमें कौन-कौन लोग involved थे तो सेबी ने अपना जो examination किया था based on जो blood और family relationship इसके अलावा उन्होंने कुछ call data records को examine किया था कुछ social media pointers थे और कुछ अन्य तरीकों से उन्होंने पाया कि जो उदित टोडी है उन्होंने प्राइमा फेसी जो unpublished price sensitive information होती है UPSI जिसको बूला जाता है वो इन्होंने connected entities के साथ share करी थी result आने से पहले जबकि वो sensitive होती है उसको share करना allowed नहीं होता किसी भी stock exchange में जो listed companies होती है उन्होंने इसको अवनी तोडी और संजीव बूबना और मुहमद मुझतबा खान के sensitive information थी ये अक्षे कपूर को pass on की थी और जिनोंने बाद में अक्षे कपूर ने शुबहम सुबानी को ये information पास की और शुबहम सुमानी ने फरदर कुछ और सुमानी family के members थे जिनके साथ की जो unpublished price sensitive information थी उसको share किया गया था यानि कि उनको पता था कि result बहुत ही अच्छे आने वाले हैं तो उन्होंने ये information कुछ लोगों के साथ पहले ही share कर दी result आने से पहले और उन्होंने भी फरदर आगे कुछ लोगों के साथ specifically share की और उसके बाद उन लोगों ने जो ये लोग involved हैं उन्होंने substantial long position बनाई लक्स industries के share में 21 में 2022 को यानि कि 25 में को इनके result आये उससे चार दिन पहले इन्होंने एक भारी मातरा में shares को खरीदा और जब की result आनाउंस नहीं हुए थे और उन्होंने या तो अपने account में इनको खरीदा या अपने रिष्टेदारों के या जानने वाले लोगों के account के through बहुत सारे share खरीदे और ये भी पाया गया है कि इस स पहले जादा तर लोगोंने कभी भी लक्स इंडस्ट्री के share को नहीं लिया था तो यानि कि उन्होंने इस मौके का फायदा उठाने के लिए इस shares को लिया था क्योंकि उनको पता था कि results काफी अच्छे हैं और share उपर जाएगा तो इस information की वज़े से उन्होंने लंबी positions बन नहीं में तो उनके पास जो unpublished price sensitive information होती है तो उसका access है तो इसलिए अभी उनके लिए उनके उपर ban लगाया गया है और अगर ये इसमें ROP पाए जाते हैं तो ये provision of PIT यानि कि provision of insider trading जो rules है उसका violation होगा उसके against इनके उपर कारिवाई की जाएगी और अगर बात की जाए कि क्या current price पे हमें Lux Industries का share लेना चाहिए है नहीं तो सबसे पहले तो आज जब ये news आई तो इनका share 20% के lower circuit पे hit किया और उसके बाद इसमें trading बंद हो गई यानि कि जब परसो market खुलेगी तो इनका share फर्दर नीचे जा सकता है क्योंकि आज सिरफ उसमे salary seller थे कोई buyer नहीं था और अगर इनके past performance को देखा जाए तो इन्होंने तीन साल में 131% की return दी है पिछले एक साल में 76% की return है और ये तब है जबकि पिछले एक week में इनका share 27% नीचे गिरा है जिसमें से की 20% तो आज ही आज में गिरा है और अगर ticker tape के productive analysis को देखे तो वो इसका average price 4832 बताते हैं higher side पे 5525 और lower side पे 758 और आप देखेंगे कि इसमें wide gap है क्योंकि जो productive analysis किया जाता है उसमें historical price को भी consider किया जाता है और इनका जैसे कि share बहुत तेजी से तो आप देख सकते हैं कि इसमें huge gap है जो आज की closing है वो 2813 पे हुई है और कल की closing थी वो 3517 पे थी यानिकि सीधा 20% ही गिर चुका है और यह further जब परसो market खुलेगी तो hopefully और भी नीचे जाएगा और अगर हम इनके fundamental और peers analysis को देखे तो एक small cap company है इनका जो core competitor है वो page industries जो की वाली company है वो है valuation इनका attractive लगता है 27 की PE और 8 की PB इनके जो भी competitor है उनके मुकाबले में क्योंकि page industries इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ओर वेल्यूड लगता है तो इनका valuation अच्छा है return on equity बहुत ही बढ़िया है profitable company है low debt company है तो सभी fundamentals अच्छे लगते हैं लेकिन अगर मेरी personal opinion पूछी जाए तो मैं आपको इस share से दूर रहने की ही सला दूँगा क्योंकि जो भी company में corporate governance के issue होते हैं और खासकर जिसमें की management के कुछ लोग involved हैं तो उसका share बहुत बुरी तरह react कर सकता है और एक बार गिरने पे आया तो यहां से 50% 70% कहीं तक भी गिर सकता है तो जब त कुछ news आए और पता लगेगी एकाद लोगी involved हैं बाकी management में से और लोग नहीं है तो यह शायद positively भी react करें बड़ अगेन as I'm saying की ऐसे share जब तक की clarity नहीं आती तो बहुत बड़ा risk होते हैं तो मैं definitely इसको avoid करने की सला दूँगा हाला कि video close करने से पहले मैं हमेशा की तरह disclaimer दूँगा कि जो भी views थे वो मेरे personal थे अगर आप इसमें invest करना चाहते हैं तो आप अपने financial advisor से बात कीजिए अपनी research कीजिए उसके बाद अगर आपको यह ठीक लगता है तो आप इसमें invest कर सकते हैं Thanks so much for watching the video and God bless you all